आज हम बात करने वाले हैं Grasim Industries के बारे में। Grasim Industries में यहाँ पर मैंने वीकली टाइम फ्रेम में चार्ट को सेट कर रखा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस पर price action strategy यहाँ पर इनवर्स हेड एंड शोल्डर बनाया हुआ है और अगर यहाँ पर ये 1791 या फिर 92 के ऊपर क्लोज कर देता है वीकली टाइम फ्रेम में तो हम एक बढ़िया टारगेट के लिए जा सकते हैं जो कि है 2246 या फिर 47 का। अगर आप कोई लॉन्ग टर्म ट्रेड करना चाहते हैं और Grasim Industries में इंटरेस्टेड है या फिर ऑलरेडी आपका इन्वेस्टमेंट Grasim Industries में है तो ये टारगेट के लिए जा सकते हैं और ये टारगेट मैक्सिमम ब्रेकआउट के बाद 12 मंथ के लिए होने वाला है। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you.